नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HAMWATAN TV और मैं हूं आपके साथ अजय कुमार। राजधानी दिल्ली में निगम चुनाव हुए लगभग तीन महीने का समय हो चुका है। सभी निगम पार्षदों ने शपथ भी ले ली है। सत्ता परिवर्तन के बाद भी दिल्ली के कई इलाके ऐसे हैं जहां आज भी निगम के अंतर्गत आने वाले काम बदहाल स्थिति में दिखाई गए हैं। कुछ ऐसी स्थिति दिल्ली के अवंतिका एंक्लेव में देखने को मिल रही है, जहां अवंतिका एंक्लेव के आने वाले सभी पार्कों की स्थिति बदहाल बनी हुई है। लोगों का कहना है कि काफी शिकायतों के बावजूद भी यहां पर कोई काम नहीं हो रहा है। दिल्ली नगर निगम के चुनाव संपन्न हुए करीब तीन महीने का समय बीत चुका है। निगम में सत्ता परिवर्तन के बाद सभी निगम पार्षदों ने शपथ ग्रहण भी की और अपना कार्यभार भी संभाल लिया है। आज भले ही निगम में बड़ा बदलाव देखने को मिला हो, लेकिन बावजूद इसके दिल्ली के कई इलाकों की सूरत अभी भी नहीं बदल सकी है। कुछ ऐसा ही हाल दिल्ली के मंगोलपुरी विधानसभा के अंतर्गत आने वाले वार्ड 51 के अवंतिका एंक्लेव में देखने को मिल रहा है। अवंतिका एंक्लेव में बने पार्क की बदहाल स्थिति कुछ इसी ओर इशारा कर रही है। दरअसल अवंतिका एंक्लेव के निवासियों की माने तो इस कॉलोनी में कुल 7 पार्क हैं और सभी पार्कों की स्थिति बदहाल बनी हुई है। पार्कों में चारों तरफ लगी लाइट भी प्रशासन की उदासीनता का दंश झेल रहे हैं।
बहुत समस्या है, सौत पार्क बहुत गंदे है, हम खुद गंदे में रह रहे हैं। सब लोग ऊपर से कूड़ा डालते हैं, इतना दुखी करते हैं, सीवर बंद है। अब पच्चीस छब्बीस साल से हम यहाँ रह रहे हो, मैं तो पच्चीस छब्बीस साल से रह रही हूँ। पर पहले ठीक था, अब आठ नौ साल से ऐसे हो गया कि कुछ है नहीं यहाँ। अब, अब मेरे घर के सामने देखो पूरा भरा हुआ है। कई बार बोला यहाँ का लेते वहाँ छोड़ देते हैं, तो नहीं करते। कई बार बोला सिर पिट्टी करते, नहीं करते। मैंने एक बार पैसे दे के करवाई है, फिर भी मैं पैसे देने के लिए राजी थी। मैं कहा किसी से पैसे दे के सौ सौ दो सौ रुपये दे दो, सफाई करा लो। कुछ नहीं है यहाँ, बेकार है। कोई आता है बस देखता है और मुँह चढ़ा के चला जाता है।
यहाँ तो जी सालों साल से यही देख रहे हैं, यहाँ तो ऐसे ही गंदगी, नालियाँ भी ऐसे बही रहती हैं और यहाँ कहीं भी कोई भी साफ सफाई नहीं है। यहाँ सब ऐसे
क्या पार्कों क्या पार्कों में साफ सफाई के लिए कोई कर्मचारी वगैरह नहीं आते हैं?
कभी कभार आते हैं, वो ऐसे ही मोटा मोटा कर जाते हैं, ऐसे ही पड़ा रहता है, को, कोई साफ सफाई नहीं है यहाँ।
पर पार्क के अंदर जो है ये जो पंप लगा हुआ है ये भी काफ़ी एक डेढ़ साल से मैं देख रहा हूँ बंद है, ये बिल्कुल काम नहीं कर रहा है। समरसीबल ये भी बिल्कुल बंद पड़ा हुआ है और यहाँ पर कोई भी माली वगैरह की कोई सुविधा नहीं है, ना माली आते हैं यहाँ पर। और पार्क में बहुत बुरा हाल है। पतझड़ होने के बाद करीब करीब पंद्रह से बीस दिन तक ऐसे हवाएं चलती रहती है तो पत्ते जो हैं सारे यहीं पड़े रहते हैं, घरों के अंदर भी उड़ के सारी डस्टिंग आती है पार्कों की।
क्या कोई साफ सफाई का कर्मचारी नहीं आता?
नहीं, कोई कर्मचारी यहाँ नहीं आता जी साफ सफाई का, कोई यहाँ पे वो नहीं है। कभी कभी क्या क्या हुआ, कोई अगर हम अपना जो स्वीपर वगैरह यहाँ पे होते हैं उनको पैसे दे के हमें बल्कि करवाना पड़ता है यहाँ पे साफ सफाई।
यहाँ के स्थानीय लोगों की माने तो लंबे समय से पार्कों की स्थिति बदहाल बनी हुई है, लेकिन शासन से लेकर प्रशासन तक कोई भी यहाँ ध्यान देना उचित नहीं समझता। लोगों की माने तो MCD द्वारा पार्कों के रख रखाव में घोर लापरवाही बरती जा रही है।
स्थानीय आरडब्ल्यूए के पदाधिकारियों के अनुसार इस संबंध में उन्होंने संबंधित विभाग और स्थानीय निगम पार्षद को भी अवगत कराया है, लेकिन स्थिति जस की तस बनी हुई है। आरडब्ल्यूए के पदाधिकारियों ने कहा कि इस ओर ना तो स्थानीय निगम पार्षद अपना ध्यान आकर्षित कर रहे हैं और ना ही संबंधित विभाग के अधिकारी। आरडब्ल्यूए के पदाधिकारियों ने कहा कि कॉलोनी वासियों के साथ सौतेला व्यवहार किया जा रहा है, जिसके कारण लोगों में शासन से लेकर प्रशासन के खिलाफ नाराजगी भी बनी हुई है।
पार्कों की हालत पिछले छः साल से हमारे यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा। पहले भी बीजेपी का था पार्षद और अभी भी बीजेपी का पार्षद है। हम तो भाई बार बार जाते रहते हैं पार्कों में, ना तो लाइटिंग की व्यवस्था है कोई और ना ही कोई पंप चल रहा है पानी का। आप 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 लोगों ने जाके देखे पार्कों की बहुत बुरी हालत है और अपने लाइटों की शिकायत की है, जो आई मास लाइटें लगी हुई हैं उनके लिए बीस बार शिकायत कर ली, वो कह रहे हमारे पास गाड़ी नहीं है, फलाना नहीं है, बहाने चलते रहे सर, कुछ काम नहीं होता हमारी कॉलोनी का। MCD साफ सफाई तो ठीक है, लेकिन पार्कों की हालत बहुत दयनीय है। पार्क पार्कों में कोई भी हॉर्टिकल्चर का कर्मचारी आता ही नहीं है। कितनी बार आप देखो कोई सिंचाई व्यवस्था ही नहीं है।
अवंतिका एंक्लेव में कितने पार्क हैं टोटल?
अवंतिका के लिए में हमारे यहाँ टोटल सात पार्क है भैया।
इसमें से कितने?
समस्या इतनी जटिल है, जो पार्क व्यक्तियों के घूमने के लिए होते हैं, उन पार्कों के अंदर आज कुत्ते भी घूमने को तैयार नहीं है, क्योंकि कूड़े का अंबार इस कदर लग चुका है। और डीसी महोदय को एक बार नहीं अनेकों बार इस समस्या की शिकायत की जा चुकी है और ट्वीट भी किया गया है एलजी साहब को, डीसी को और क्षेत्र के काउंसलर को, प्रशासनिक अधिकारी को, सबको ये सूचना दे दी गई है। लेकिन ना जाने क्यों या तो कर्मचारियों को लोरी छोड़ा हुआ है, उनसे महीना लिया जाता है, उन कर्मचारियों को यहाँ नहीं भेजा जाता। इस विषय को आप ये लगा लीजिए, इतना गंभीर विषय है ये। आपने पार्कों की हालत देख ली है, पेड़ तक सूख गए हैं पानी ना होने के कारण।
आपको बता दें कि वार्ड 51 में आने वाले इस अवंतिका एंक्लेव के निगम पार्षद धर्मवीर शर्मा, जो कि भाजपा से हैं, जबकि इससे पहले भी यहाँ निगम पार्षद भाजपा से ही रहे हैं। बावजूद इसके क्षेत्र के पार्कों की ये बदहाल स्थिति निगम पार्षद के कार्यशैली पर सवालिया निशान भी खड़े कर रही है। ऐसे में देखना लाजमी होगा कि आखिर कब तक क्षेत्रवासियों को उनकी समस्या का समाधान मिल पाता है। लेकिन फिलहाल तो स्थानीय लोगों में शासन और प्रशासन के खिलाफ नाराजगी भी साफ तौर पर देखने को मिल रही है। लिहाजा जरूरी है कि संबंधित विभाग इस ओर जल्द से जल्द अपना ध्यान आकर्षित करें। दिल्ली से अपने सहयोगी फिरोज हसन के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट, HAMWATAN TV.